हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा 2024 का टाइम टेबल जारी कर दिया गया है। इसमें हम क्लास 10 का पूरा टाइम टेबल देखने वाले हैं कि कौन से दिन कौन सा विषय है, कितने बजे से आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है। फ्रेंड्स, आप सभी को अब तक पता चल गया होगा कि आप सभी का जो परीक्षा स्टार्ट होने वाला है 22 फरवरी से प्रारंभ होगा और ये परीक्षा 7 मार्च तक चलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे इस टाइम टेबल में आप सभी को बताने वाले हैं कि किस तारीख से आपका प्रारंभ हो रहा है। देखिए, यहाँ पे आपका जो पहला पेपर होगा 22 फरवरी को स्टार्ट होगा, जो आपका दिन पड़ेगा बृहस्पतिवार के दिन। आप सभी का क्लास 10 के जितने भी छात्र हैं उनका जो पेपर होगा सुबह में होगा, आठ तीस से स्टार्ट होगा, साढ़े आठ बजे से और ग्यारह पैंतालीस तक ये पेपर चलेगा। ठीक है, तो 22 फरवरी को आपका हिंदी का पेपर, पहला पेपर आपका हिंदी का रहेगा। फिर इसके बाद आपका सीधे जो पेपर होगा 27 फरवरी को होगा, जो आपका मंगलवार का दिन पड़ेगा। ठीक है, यह भी साढ़े आठ बजे से लेकर ग्यारह पैंतालीस तक चलेगा और 27 फरवरी को आपका गणित का पेपर होगा। ठीक है, इसको टाइम टेबल को एकदम लिख लीजिए। फिर इसके बाद जो छात्र संस्कृत पढ़ते होंगे उनका जो पेपर होगा 28 फरवरी को होगा, ये आठ तीस ग्यारह पैंतालीस तक चलेगा और 28 फरवरी को आपका क्या होगा, संस्कृत का पेपर आप सभी का होने वाला है। ठीक है, इसके बाद 29 फरवरी को जो बृहस्पतिवार का दिन पड़ेगा आपका विज्ञान का पेपर होगा। ठीक है, तो ये 29 फरवरी को आपका क्या पेपर है, विज्ञान का पेपर, इसको ध्यान दीजिएगा। और उसी दिन 29 फरवरी को ही शाम को जो छात्र कृषि पढ़ते होंगे, यानी कि आप जो छात्र कृषि लिए होंगे उनका जो पेपर है 29 फरवरी को ही कब है, शाम को दो बजे से प्रारंभ होगा और पाँच पंद्रह तक चलेगा। ठीक है, इसको आप लिख लीजिए टाइम टेबल को। अब 29 फरवरी के बाद सीधे 4 मार्च को आपका पेपर होगा, जो सोमवार का दिन पड़ेगा। ये पेपर जो होगा आठ तीस से प्रारंभ होगा, ग्यारह पैंतालीस तक चलेगा और उस दिन आपका अंग्रेजी का पेपर होगा। तो 4 मार्च को आप लिख लीजिए कि अंग्रेजी का पेपर होने वाला है। इसके बाद 5 मार्च को जो मंगलवार का दिन पड़ेगा आपका गृह विज्ञान का, जो छात्र या छात्राएं गृह विज्ञान पढ़ती होंगी उनका जो पेपर है कब है, 4 मार्च को है। ठीक है, तो 4 मार्च को गृह विज्ञान का होगा। इसके बाद 6 मार्च को बुधवार का दिन जो पड़ेगा उस दिन आपका क्या होने वाला है, चित्रकला का पेपर। ठीक है, तो 6 मार्च को आप लिख लीजिएगा चित्रकला का कब पेपर होने वाला है, तो चित्रकला का जो पेपर है 6 मार्च को होने वाला है। ठीक है, और जो लास्ट पेपर आपका होगा 7 मार्च को, जो बृहस्पति की वार का दिन पड़ेगा। ठीक है, ये आठ तीस से प्रारंभ होगा और ग्यारह पैंतालीस तक चलेगा और उस दिन रहेगा आपका सामाजिक विज्ञान का पेपर। तो सात मार्च को आपका किसका पेपर होने वाला है? सामाजिक विज्ञान का पेपर। तो इस पूरे टाइम टेबल को आप लिख लीजिए, जितने भी क्लास दस के स्टूडेंट हैं सभी विषय आप सभी को बता दिए कि आपका पेपर जैसे हिंदी का, गणित का, संस्कृत, विज्ञान, कृषि, अंग्रेजी, गृह विज्ञान, चित्रकला और सामाजिक विज्ञान का किस दिन कौन सा पेपर है, तो ये पूरे टाइम टेबल को यहाँ पर डिटेल में आप सभी को समझा दिए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अपना जो तैयारी आप प्रारंभ कर दीजिए, ठीक है। अब आपके पास बहुत कम समय बचा है, आप अपने तैयारी को अच्छे प्रकार से प्रॉपर ढंग से तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है।